आप सबको नमसकार डिली के अंदर अब धीरे धीरे करोना की स्थिति बहतर होती जा रही है उसी को देखते हुए पिछले हफते से लोगों ने अनलॉक करने की प्रक्रिया शुरू की थी ये ज़रूरी है कि अगर करोना के स्थिति बहतर हो रही है तो अर्थ व्यवस्था को वापस पट्री पिलाना भी बहुत जरूरी है पिछले हफ़ते हमने construction workers और factory ये दो sectors खोले थे पिछले एक हफ़ते से construction activities और factory दोनों खोले हुए हैं लेकिन करोना की स्थिती अभी control में है पिछले 24 घंटे में लगबग 400 के करीब case आये हैं 500 से भी कम हो गए अब cases 400 के करीब cases आये हैं और 0.5% के करीब positivity बची है संक्रमंदर बची है तो स्थिती काफी control में है और भगवान करें ऐसे control में रहे तो ये वाला जो lockdown पिछले हफ़ते एलान किया था वो सोमवार को सुभे 5 बजे तक है उसके आगे भी lockdown जारी रहेगा लेकिन काफी सारी और activities में रियायत दी जा रही है उनको खोला जा रहा है एक तो जितने बाजार हैं मॉल्स हैं उनको खोला जा रहा है odd even के basis पे कि आधी दुकाने एक दिन खुलेंगी आधी दुकाने दूसरे दिन खुलेंगी आधी दुकाने एक दिन आधी दुकाने दूसरे दिन दस बजे से सुबह दस बजे से शाम को आठ बजे तक दुकान नंबर के हिसाब से और इवन के हिसाब से दुकाने खोली जाएंगी दूसरा जितने दिली में सरकारी दफतर हैं उन सरकारी दफतरों में group A officers जो हैं वो 100% काम करेंगे और group बाकी उसके नीचे वाले जो हैं वो 50% काम करेंगे लेकिन जो essential services में काम करने वाले करमचारी हैं वो 100% काम करेंगे और हर HOD decide करेगा कि किसको essential service कहना है और किसको 50% करना है और किसको 100% करना है जितने private offices हैं उन सभी private offices में 50% manpower के साथ वो खोले जा सकते हैं और लेकिन कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा लोग work from home करें और अपने private offices कोशिश करें अपने time को stagger करने की कि ताकि सब लोग एक साथ सड़क पे ना आएं दूसरी चीज़ जो stand-alone shops हैं और जो essential services provide करने वाली shops हैं वो odd even के basis पे नहीं वो रोज खुलेंगे दिल्ली metro 50% capacity के उपर चारू की जा रही है और e-commerce के जरीए जो समान बेचने की प्रक्रिया है वो चालू रहेगी तो मोटे मोटे तोर पे ये चीज़ों की रियायत दी जा रही है और मैं उमीद करता हूँ इसके बाद देखेंगे कि आने वाले हफ़ते के अंदर भी करोना की स्थितिय अगर काबू में रही तो और कई सारी activities को फिर उसके अगले हफ़ते खोलेंगे Third wave कहा जा रहा है experts कहरें कि third wave आएगी कब आएगी कितनी भयावा होगी इसके बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है लेकिन एक जिम्मेदार सरकार होने के बादे हमारी जिम्मेदारी बनती है कि उसकी पूरी तरह से हम तयारी करें ताकि अगर third wave आती है अगर बहुत भयानक होती है तो सरकार उस वक्त जनता के लिए तयार हो इसके तयारियां पूरे जोर शोर से दिली सरकार के अंदर चल रही हैं और कल लगबग छे घंटे तक मैंने दो अलग-अलग मीटिंग ली एक्सपर्ट्स के साथ बात की जिन आफिसर्ज ने अभी करोना के दौरान काम किया था उनके साथ बात की हमने दो कमिटीज बनाई हैं उन दोनों कमिटीज के साथ मैंने बहुत डीटेल में चर्चा की एक चीज हम लोगों को ये तैक करनी थी इस बार करोना की जो पीक आई थी मतलब एक दिन में मैक्सिमम कितने केस आए लगबग 28,000 के करीब केस आई थे एक दिन में बाइस या तैई सेपरिल के आस पास अगली पीक कितनी हो सकती है तो ये तै कि अगली पीक 37,000 एक्सपर्ट के साथ बात करके ऑफिसस के साथ बात करके कि 37,000 पीक मान के इसकी तैयारी शुरू की जाए इसका मतलब ये नहीं है कि अगर इससे जादा की पीक आईगी तो हम तैयार नहीं हैं हम उसके लिए भी तैयार हैं लेकिन एक तरह से 37,000 के बेस के उपर अगर हम तैयार हो गए तो फिर अगर उस से भी कहीं ज्यादा पीक आती है तो उसकी भी तैयारी हम लोग उसकी भी अगर 37,000 की तैयारी हमारी है तो फिर मानलीजे और ज्यादा आती है तो उसके तैयारी तो उसके लिए हम ज्यादा तैयारो nächste हजांगे तो 37,000 को एक तरह से बेस माना जा रहा है 37,000 की पीक की तैयारी के हिसाब से अब सारे कैलकुलेशन किये जा रहे हैं कि अगर 37,000 की पीक आती है तो कितने बेड्स की जरूर पढ़ेगी कितने आईसी उ की जरूर पढ़ेगी कितने उसमेंसे बच्यों वाले होने चाहिए कितनी अक्सिजिन की जरूर पढ़ेगी ये सारी चीजे अब कितनी दवाईयों की जरूर पढ़ेगी ये सारी चीजें अब कैलकुलेट की जा रही है एक पीडियर्टिक टास्क फोर्स अलग से बनाई गई है वो pediatric task force ये तै करेगी कि जितने हमारे oxygen beds होंगे उसमें से कितने बच्चों के होने चाहिए कितने ICU beds होंगे उसमें से कितने बच्चों के होने चाहिए जो बच्चों के होंगे उसके लिए फिर अलग किसम का सारा equipment होगा उसका अलग किसम के मास्क होगे अलग किसम का उक्सिजन का मास्क होगा उसके सारी अलग होँगी वो pediatric task force बना दी गई है कल उस वो अलग से अपने तैयारी करके अपने recommendations देगी इस बार oxygen की बड़ी कमी हुई थी और oxygen की कमी की वज़े से हम लोगों ने देखा कि कई बार ऐसे हुआ था जब oxygen beds नहीं मिले थे oxygen के लिए काफी संघर्श करना पड़ा था ultimately अपने को Supreme Court के intervention के बाद केंदर सरकार के सहयोग से अपने को oxygen मिली लेकिन जब तक oxygen नहीं मिली तब तक दिल्ली में तरही तरही मच गई थी अगली वेव अगर आती है तो हम नहीं चाहते कि इस तरह की दिल्ली के अंदर तरही तरही मचे तो यह तै किया गया इसकी तैयारी शुरू कर दी गए 420 ton oxygen की storage capacity तैयार की जा रही है इंदरपरस्थ gas limited से बात की गई है और उन्हें 1500 ton oxygen production का plant 420 ton oxygen तो storage capacity create की जा रही है और 1500 ton oxygen production करने के लिए उनको plant लगाने के लिए कहा गया है उन्होंने कहा है 18 महीने लगेंगे लेकिन जो भी यह शुरूवात कहीं न कहीं तो अपने को करनी पड़ेगी इसके अलावा इस बार सबसे बड़ी दिक्कत आई थी tanker की oxygen के tanker नहीं था दिल्ली में दिल्ली industrial state नहीं है इसलिए अपने पास oxygen tanker ही नहीं दिल्ली में तो 25 oxygen tankers खरीदे जा रहे हैं ताकि अगर इस तरह की दिक्कत आए oxygen की तो हमारे पास अपने tanker होने चाहिए 64 चोटे चोटे oxygen के plants लगाए जा रहे हैं वो already लग रहे हैं और हमें उमीद है कि अगले कुछ हफ़तों के अंदर एक दो महीने के अंदर ये 64 oxygen plants लगके तयार हो जाएंगे अब ये जो हमने decide कि 37,000 cases की peak के हिसाब से हम काम करेंगे तो उसके हिसाब से तै किया जाएगा कि कितने oxygen beds की ज़रूरत होगी कितने ICU beds की ज़रूरत होगी उसके हिसाब से फिर तै किया जाएगा कितने oxygen cylinders की ज़रूरत होगी जैसे अभी थोग दिन पहले हमने 6000 cylinders China से import किये थे तो और कितने oxygen cylinders की ज़रूरत होगी और कितने oxygen concentrators की ज़रूरत होगी आगले आने वाले एक दो महिने के अंदर धेर सारे oxygen concentrators दिली सरकार खरीदने जा रही है दवाईयों को लेके दो एहम निरने किये गए एक तो ये की इस wave में ये देखा गया कि WhatsApp के उपर दवाईयां खुब तेजी से प्रिस्क्राइब की जा रही थी और उसके उपर मतलब बात फैल जाए कि ये दवाई बड़ी अच्छी है तो पूरे समाज के अंदर पूरे शहर के अंदर पूरे देश के अंदर उस दवाई की अफरा तफरी मत जाती है तो एक डॉक्टर्स की और एक्सपर्ट्स की टीम बनाई जाएगी अगर किसी दवाई की डिमांड होती है तो वो डॉक्टर्स एक्जामिन करके बताएं कि इस दवाई से करोना में फाइदा होगा की नहीं होगा अगर डॉक्टर कहते हैं होगा तो सरकार उस दवाई को महाया कराने की कोशिश करेगी और डॉक्टर अगर कहते हैं कि यह दवाई बिलकुल बेकार है इससे करोना में कोई फाइदा नहीं होगा और लोग इसके पीछे भागना बंद करें तो जनता को उसके बारे में जागरू किया जाएगा कि इस दवाई के पीछे भागना बंद कीजे एक यह दूसरा जो जो इ दवाई की कितनी हैं एक स्पाइरी डेट्स को ध्यान में रखते हुए उन सभी दवाईयों का बफर स्टॉक क्रियेट किया जा रहा है ताकि अगर जरूर और प्राइवेट अस्पतालों के भी आदेश दिया जा रहे हैं कि वो भी अपने बफर स्टॉक्स इस तरह से तयार रखें ताकि अगर महामारी आती है तो हम उसके लिए तयार रहें इसके लावत दो जिनॉम सिक्वेंसिंग लैब्स बनाए जा रही हैं एलन जेपी हॉस्पिटल में और आयल बीस में ताकि हमें भी पता रहे कि दिल्ली के अंदर जो भी वेरियंट आ रहा है वो वेरियंट कौन सा वेरियंट है पुराने वाला है या कोई नया वेरियंट आ गया है और हमें इस बारे में क्या एहतियात बरतने की जरूरत है हम एक्सपर्ट से पूछ सकते हैं तो ये बहुत सारी चीजें कल चर्चा हुई ये कुछ चीजें मैंने आपको बताई हैं और आपको यही आश्वासन देना चाहता हूं कि आपकी सरकार पूरी तरह से 24 घंटे लगी हुई है इसमें मैं उम्मीद करता हूं कि अब कोई तीसरी वेव नहीं आनी चाहिए उसके पहले हम कोशिश करेंगे अपने लोगों को वैक्सिनेट कर दें लेकिन अगर तीसरी वेव आती है तो लोगों को तकलीफ नहीं होने चाहिए इसके बारे में हम पूरी कोशिश करेंगे नमस्कार